आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं रिलायंस पावर और साथ में ही डिस्कस करेंगे रिलायंस इंफ्रा स्टॉक के बारे में। रिलायंस पावर के स्टॉक में ऑलरेडी जितनी भी ब्रेकिंग न्यूज़ थी सभी न्यूज़ को हमने डिस्कस करा, जिसमें देखा कि रिलायंस पावर ने अराउंड 1200 करोड़ फंड रेज करी और हमने देखा कि वीएफएसआई ने होल्डिंग भी इस स्टॉक में फिफ्टीन रुपीज़ फाइव पैसे के आसपास का शेयर बाइंग करा है, जो रिलायंस पावर के तरफ से शेयर इशू किया गया। इस समय देखेंगे ये एएसएम लिस्ट में है, जिसके कारण इस स्टॉक में आप इंट्राडे नहीं कर सकते हैं और एक वन साइडेड अपट्रेंड के बाद टेक्निकली काफ़ी विजिबल है कि ये स्टॉक डाउन ट्रेंड में है और तब तक इस स्टॉक को लॉन्ग नहीं करेंगे शॉर्ट टर्म में, शॉर्ट टू मीडियम टर्म में, जब तक ये 22 के ऊपर सस्टेन नहीं करता है। इस समय इस स्टॉक को इग्नोर करें और साथ में ही रिलायंस पावर के ट्रेंड को भी देखेंगे तो आप बड़ा आसानी से समझ पाएंगे कि जिस प्रकार से एक वन साइडेड अप ट्रेंड के बाद रिलायंस इंफ्रा के स्टॉक में 200 का एक मेजर रेजिस्टेंस दिखा, उसको सपोर्ट नहीं कर पाया। 160 का जो प्राइस रहा वहां से स्टॉक ने एक रिट्रेसमेंट ली, उसके बाद एएसएम कैटेगरी में लिस्टेड हुआ और इस समय देखेंगे कि 160 का लेवल टूटा और नेक्स्ट सपोर्ट 125, 130 के आसपास का दिख रहा है। इस समय फ्रेश बाइंग करने से बचे। वॉल्यूम देखेंगे तो काफ़ी कम होते हुए दिखा है, इंट्राडे आप नहीं कर पाएंगे, तो इस समय इस स्टॉक को इग्नोर करना चाहिए।